नमस्कार, मेरा नाम पंकच कुमार पांडे, मैं इसना तक बीएट किया हूँ, मुझे शिच्छा में अभी लगबग दो ही महीने का अनुभव है, क्योंकि अभी हमारी नुक्ती नियु गुआ है, अभी हम नए टीचर के रूप में आए हैं, इसलिए अभी हमें सिच्छा के प्लेभ च्छेतर में ज्यादा अनुभव नहीं रहा है, वह मैं पीलिवी जिले में नौक्री करता हूँ, पीलिवी जिला एक टायगा控 कर देजरु छेतर के रूप में जाना जाता है, और यहां परिटन का भी एक बहुँःट बहुत बड़ा च्छेतर है, अर यहां पीले बिद्याले में 205 बच्चे पढ़ते हैं, जोंकि ग्रामीर पर इस्ष्य आते हैं, मेरी समस्या यह है, था कि मैं बच्चों को जिस तरीके से शिखाना चाता था, पढ़ना चाता था, उस तरह से बच्चे सीख नहीं पाते थे, उनका अधिरमस्तर बढ़ नहीं पाता था फिर मुझे जैसे ही यहाँ पे हमारे ब्लाक में अर्विंदो सोस्याइटी का प्रशिक्षण का कारक्रम चला और हम लोगों को मालूम चला, हम लोगोंने प्रशिक्षण में प्रदिभाग किया अर्विंदो सोस्याइटी द्वारा जो जे आई, आई, ई, आई का प्रशिक्षण चला और उसमें बिना पैसे खर्च किये नवाचार के माध्यम बताए गए जिससे पढ़ाई में सुधार किये जा सकते हैं, मैं अर्विंदो सोसाइटी में प्रशिक्षण किया और उन्हों ने, उन्हों, उन्लोगों के साथ हमारा, हम लोग अपनी समस्या को शाजा किये और साजे के उब्रांत, हमारी प्रशिक्षक्ष्री अमित यादो जी ने, जिस तरह हम लोगों को प्रेश्चर कराएं, जिस तरह आलाएं के माध्यम नवाचार के बारे में अपने पीसाय के गतिविदियों से अनभावात्मत सिच्छा है, बताएं जिस तरह मैंने विद्याले में जाके उनका प्रयोग किया, जैसे खेल-खेल, उनके मात्यम से सीखना, बच्चों को कहानी के माध्यम से, कविता के माध्यम से, वैसे मैंने विद्याले में अपने बच्चों को सिखाया, और बच्चे अब अधिगम अस्तर को अच्छी से सहसे सीख पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं, मैं अर्विंदो सोसाइटी एवं एजडी बै, यपसी बैंक को यह मंच बदान करने के लिए, हम लोगों प्रशिच्छ देने के लिए, मैं उनका सहीरदय धन्यवाद करना चाओंगा, धन्यवाद